नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, महानिदेशक स्कूल शिक्षा और राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय से एक आदेश आया है और इस आदेश के अनुसार राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के परिप्रेक्ष्य में विद्यालयों में eco club for mission life की स्थापना करनी है। किस तरह से इस eco club for mission life की स्थापना होगी, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। कौन-कौन इसमें सदस्य होंगे, ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। ये 22 जुलाई 2024 का ये आदेश आया है, जिसके अंतर्गत बच्चों में पर्यावरण के अनुकूल गतिविधियां और परियोजनाओं को अपनाने में सक्षम बनाने के उद्देश्य से विद्यालयों में eco club for mission life बनाने के निर्देश दिए गए हैं। देखिए क्या इसमें कहा गया है ECO CLUB, इसके लिए जो भारत सरकार की गाइडलाइन आई है वो भी संलग्न किया गया है। इसका नाम होगा eco club for mission life और ये परिषदीय प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, कंपोजिट और केजीबीवी विद्यालयों में गठन करना है इसका, और उसका नाम होगा eco club for mission life. इसके उद्देश्य क्या है, सबसे पहले यही देख लेते हैं कि इसको क्यों बनाया जा रहा है, आखिर इसके उद्देश्य क्या है। पहला जो उद्देश्य है वो है eco club for mission life का मुख्य उद्देश्य बच्चों में जीवन कौशल, नेतृत्व क्षमता का विकास करना तथा पर्यावरण संरक्षण हेतु उत्तरदायित्व की भावना का विकास करना। दूसरा उद्देश्य है eco club for mission life के तहत बच्चे, बच्चों, विद्यालय और समुदाय को संवेदनशील बनाना। कार्यक्रम संचालन के संबंध में अधिकारियों और शिक्षकों की क्षमता संवर्धन किया जाना। पर्यावरण, ऊर्जा संरक्षण, वृक्षारोपण, जल संरक्षण, अपशिष्ट प्रबंधन, जैव विविधता आदि के संबंध में बच्चों की समझ विकसित करना। बच्चों में जीवन कौशल के विकास तथा आत्मविश्वास और आत्मसम्मान की भावना विकसित करते हुए भविष्य की चुनौतियों का सामना करने के लिए सकारात्मक वातावरण का सर्जन करना। इसके साथ साथ बच्चों को अपने आसपास के पर्यावरण, जैव विविधता, जलवायु, स्थानीय परिस्थितिकी, पोषण, स्वास्थ्य और स्वच्छता के प्रति जागरूक बनाना इसका उद्देश्य है। और बच्चों को प्रकृति के साथ आनंदपूर्वक कार्य करते हुए विभिन्न गतिविधियों में प्रतिभागिता के साथ सीखने के अवसर प्रदान करना, ये सभी इसके उद्देश्य हैं। इसका गठन किस तरह से किया जाएगा, देखिए प्रत्येक परिषदीय प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, कंपोजिट एवं केजीबीवी विद्यालय में eco club for mission life का गठन किया जाएगा। क्लब का जो नेतृत्व करता होगा वो होगा उसी विद्यालय का प्रधानाध्यापक, या अगर प्रधानाध्यापक नहीं है तो उसके द्वारा, उनके द्वारा जो नामित सहायक अध्यापक होगा वो इसका नेतृत्व करेंगे। प्रत्येक विद्यालय के प्रधानाध्यापक का ECO CLUB प्रभारी द्वारा क्लब की गतिविधियों के संचालन हेतु दो शिक्षकों को नामित किया जाएगा। इसके लिए जो ECO CLUB की गतिविधियां होंगी उनको संचालन करने के लिए जो प्रधान अध्यापक हैं वो दो शिक्षकों को नामित करेंगे। सभी छात्र, शिक्षक और स्टाफ के अन्य सदस्य तथा बच्चों के अभिभावक भी क्लब के सदस्य हो सकते हैं। देखिए सभी स्टाफ को बना सकते हैं आप, सभी छात्रों को भी और स्टाफ के अन्य सदस्यों को भी बना सकते हैं, शिक्षकों को बना सकते हैं।
क्लब के नोडल शिक्षक को हरित शिक्षक या शिक्षिका के नाम से जाना जाएगा। जिसको नोडल बनाएँगे उसका नाम होगा हरित शिक्षक या शिक्षिका। हरित शिक्षक शिक्षिका क्लब की गतिविधियों को एक अन्य शिक्षक के सहयोग से संचालित करने के लिए उत्तरदायी होंगे। जो हरित के शिक्षक होंगे और उसके साथ एक शिक्षक होंगे, वो इनके लिए उत्तरदायी होंगे। क्लब की गतिविधियों को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए प्रत्येक कक्षा से एक कक्षा समन्वयक चयनित किया जाएगा। प्रत्येक कक्षा से कक्षा समन्वयक द्वारा अपनी कक्षा से बच्चों को ECO CLUB की गतिविधियों में प्रतिभाग करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। प्रधानाध्यापक या क्लब प्रभारी द्वारा स्थानीय स्तर पर पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य कर रहे विशेषज्ञ को यथावश्यकता अनुसार क्लब की गतिविधियों में मार्गदर्शन प्राप्त करने के लिए आमंत्रित किया जा सकता है। क्लब के छात्र सदस्यों में से किसी एक छात्र छात्रा को क्लब का कैप्टन नामित किया जाएगा। जितने भी छात्र सदस्य होंगे, जिसके लिए हरित शिक्षक या शिक्षिका के मार्गदर्शन में कार्य किया जाएगा। क्लब की गतिविधियों को संचालित करने में बच्चों द्वारा सक्रिय सहयोग प्रदान किया जाएगा। विद्यालय के वार्षिक समारोह में क्लब की गतिविधियों के प्रभावी मार्गदर्शन हेतु प्रोत्साहन किया जाएगा। तब प्रत्येक बच्चे को समान अवसर प्रदान किया जाएगा। विद्यालय में eco club for mission life संबंधी गतिविधियों के प्रभावी क्रियान्वयन हेतु प्रधानाध्यापक, नोडल शिक्षक और कप्तान की बहुत ज़्यादा भूमिका होगी। सबसे पहले देख लेते हैं प्रधानाध्यापक की क्या भूमिका होगी। क्लब की गतिविधियों के संचालन हेतु प्रधानाध्यापक पूर्णतः उत्तरदायी होंगे। प्रधानाध्यापक ओब्लिक वार्डन द्वारा क्लब के संचालन हेतु एक नोडल शिक्षक शिक्षिका तथा एक सहायक नोडल शिक्षक शिक्षक नामित किया जाएगा। देखिए, प्रधानाध्यापक एक नोडल शिक्षक नामित करेंगे और एक सहायक नोडल शिक्षक को नामित करेंगे। प्रधानाध्यापक या वार्डन द्वारा क्लब की गतिविधियों के संचालन हेतु वार्षिक गतिविधि कैलेंडर तैयार किया जाएगा कि कब क्या करना है तथा गतिविधियों का संचालन किया जाएगा। विद्यालय में eco club for mission life संबंधी गतिविधियों के प्रभावी क्रियान्वयन हेतु प्रधानाध्यापक द्वारा पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य कर रही विशेषज्ञ संस्थाओं के प्रतिनिधियों को भी विद्यालय में आमंत्रित किया जा सकता है। तो ये हुई प्रधानाध्यापक की भूमिका। अब देख लेते हैं जो शिक्षक होंगे उनकी क्या भूमिका होगी। विद्यालय में eco club for mission life संबंधी गतिविधियों के प्रभावी क्रियान्वयन हेतु नोडल शिक्षक द्वारा गतिविधियों के क्रियान्वयन हेतु वार्षिक कैलेंडर तैयार करने में प्रधानाध्यापक को अपेक्षित सहयोग प्रदान किया जाएगा। नोडल शिक्षक या शिक्षिका और सहायक नोडल शिक्षक शिक्षिका द्वारा क्लब से संबंधित गतिविधियों के संचालन हेतु बच्चों को सुरक्षित वातावरण प्रदान किया जाएगा। नोडल शिक्षक द्वारा सभी कक्षाओं के बच्चों को क्लब की गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। नोडल शिक्षक और सहायक नोडल शिक्षक द्वारा क्लब से संबंधित गतिविधियों को नियमित अनुश्रवण करते हुए अध्यावधिक प्रगति के संबंध में खंड शिक्षा अधिकारी को अवगत कराया जाएगा। शिक्षक द्वारा क्लब की गतिविधि संबंधित अभिलेख तैयार कर यथावश्यक संसाधनों की व्यवस्था कराई जाएगी। शिक्षक द्वारा क्लब के सदस्यों की नियमित बैठक आयोजित करते हुए क्लब के कैप्टन और अन्य सदस्यों को आवश्यक दिशा निर्देश प्रदान किए जाएँगे।
शिक्षक द्वारा क्लब की गतिविधियों क्रियान्वयन हेतु आवश्यक संसाधन जैसे पुस्तकें, चार्ट पेपर, पेन, पेंसिल, पौधों आदि की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। क्लब की गतिविधियों का क्रियान्वयन विद्यालय प्रांगण या बैठक कक्ष में किया जाएगा तथा गतिविधियों का क्रियान्वयन किए जाने के लिए सभी सदस्यों और बच्चों की अधिकाधिक प्रतिभागिता सुनिश्चित कराई जाएगी। गतिविधियों के क्रियान्वयन की भूमिका हेतु आयोजित बैठक के प्रचार प्रसार और आयोजन स्थल आदि की जानकारी उपलब्ध कराए जाने की पूर्ण उत्तरदायित्व नोडल शिक्षक का होगा। अब बात करते हैं कैप्टन की, कौन कैप्टन होगा? नोडल शिक्षक, शिक्षिका और सहायक नोडल शिक्षक द्वारा क्लब के छात्र छात्रा सदस्यों में से एक छात्र छात्रा को क्लब का कैप्टन नियुक्त किया जाएगा। कैप्टन तथा प्रत्येक कक्षा से चयनित एक कक्षा समन्वयक, एक तो कैप्टन होगा और प्रत्येक कक्षा से एक आप कक्षा समन्वयक को चयनित कर लेंगे। सभी बच्चों को अधिक से अधिक संख्या में क्लब की गतिविधियों में प्रतिभाग करने हेतु प्रोत्साहित किया जाएगा और वार्षिक कैलेंडर के आधार पर क्लब की गतिविधियों के क्रियान्वयन हेतु नोडल शिक्षक या शिक्षिका को सहयोग प्रदान किया जाएगा। क्लब की गतिविधियों में क्लब प्रभारी, नोडल शिक्षक, कक्षा समन्वयक के साथ बैठक में प्रतिभाग करते हुए गतिविधियों का क्रियान्वयन सुनिश्चित किया जाएगा। कैप्टन द्वारा क्लब की गतिविधियों के क्रियान्वयन में बाल संसद, मीना मंच, किशोरी मंच के सदस्यों की सहभागिता के साथ लिए भी समन्वय स्थापित किया जाएगा। कैप्टन द्वारा प्रभावी शिक्षक शिक्षिका के निर्देशन में फोटोग्राफ, अखबार क्लिप आदि के साथ गतिविधि रिपोर्ट तैयार करने में सहयोग प्रदान किया जाएगा। अब देखिए करना क्या है इसमें। ECO club for mission life के अंतर्गत गतिविधियों का क्रियान्वयन और रक्षा व्यय किस तरह से किया जाएगा। ECO club for mission life के अंतर्गत विभिन्न गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा। तत्संबंधी गतिविधियों का मासिक कैलेंडर भी आपको दिया गया है। क्लब की गतिविधियां शनिवार सार्वजनिक अवकाश को छोड़कर के दिन शिक्षण अवधि के अंतिम एक घंटे में आयोजित किए जाएंगे। देखिए शनिवार के दिन होंगी और शिक्षण अवधि के अंतिम जो घंटा होगा, जैसे आपका दो बजे तक स्कूल होता है एक से दो, और अगर तीन बजे तक स्कूल है तो दो से तीन। आवश्यकता अनुसार क्लब की गतिविधियां नोडल शिक्षक के पर्यवेक्षण में शिक्षक अवधि के उपरांत भी की जा सकती हैं। गतिविधियों के क्रियान्वयन में बच्चों की सुरक्षा के दृष्टिगत निम्नलिखित उपाय भी किए जाएंगे। क्लब की गतिविधियां प्रारंभ करने से पूर्व विद्यालय द्वारा कार्ययोजना तैयार की जाएगी, जिसमें जोखिम प्रबंधन और आपातकालीन स्थिति से निपटने के उपाय भी सम्मिलित होंगे। बच्चों की सुरक्षा के दृष्टिगत क्लब की गतिविधियों का आयोजन शिक्षकों की देखरेख और मार्गदर्शन में किया जाएगा। क्लब की गतिविधियों के दौरान किसी दुर्घटना से निपटने के लिए विद्यालय में प्राथमिक चिकित्सा किट की उपलब्धता सुनिश्चित की जाए। क्लब की गतिविधियों के सफलतापूर्वक संचालन हेतु विद्यालय द्वारा संभावित जोखिमों की पहचान कर निराकरण सुनिश्चित कराया जाएगा। विद्यालय में अग्निशमन यंत्र की उपलब्धता और क्रियाशीलता का ध्यान रखा जाएगा। High tension power line, high voltage बिजली के तार, पानी की ओवरहेड टंकी तथा तालाब, नहर तथा नदी के निकट के उपलब्धता वाले स्थान पर क्लब संबंधी गतिविधियां संचालित नहीं कराई जाएंगी।
विद्यालय के निकटतम अस्पताल, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र यानी पी, अग्निशमन केंद्र, एंबुलेंस आदि के संपर्क नंबर विद्यालय की ऐसी दीवार पर चस्पा किए जाएंगे जिसमें सुगमतापूर्वक अवलोकित किया जा सके। गतिविधि के दौरान दिव्यांग छात्रों का शिक्षकों और अन्य बच्चों द्वारा ध्यान रखा जाएगा। देखिए, इसका अनुसरण भी होगा, विद्यालय स्तरीय अनुसरण भी होगा। देखिए, प्रत्येक क्लब की विद्यालय प्रबंध समिति द्वारा विद्यालय स्तर पर समय समय पर आयोजित की जाने वाली गतिविधियों, क्लब की गतिविधियों की समीक्षा की जाएगी। बच्चों के माता पिता द्वारा भी नियमित अंतराल पर इन गतिविधियों का अनुसरण किया जाएगा। इसी तरह जनपद स्तर पर अनुसरण होगा, राज्य स्तर पर भी होगा और राष्ट्रीय स्तर पर भी इसका अनुसरण किया जाएगा। अब देख लेते हैं, देखिए ये तो आदेश दिए हैं, इसमें क्या-क्या गतिविधि करनी है ये आप देख लीजिए। जैसे अब सितंबर चल रहा है, इसमें जून की गतिविधि दी गई है, हम केवल सितंबर अक्टूबर की गतिविधियों के बारे में जानेंगे। देखिए सितंबर में आपको 16 सितंबर को वर्ल्ड ओजोन डे के रूप में मनाया जाएगा, जो अब निकल चुका है। अब इसमें सितंबर की देख लेते हैं। इस दिवस के अवसर पर ओजोन लेयर के महत्व के बारे में जागरूक किया जाना और स्लोगन लेखन प्रतियोगिता आदि का आयोजन कराया जाना, पर्यावरण संरक्षण पर स्लोगन और पोस्टर तय प्रतियोगिता, प्रार्थना सभा में ओजोन फ्रेंडली उत्पाद की आवश्यकता और ओजोन परत क्षरण के दुष्परिणामों का व्याख्यान, प्रार्थना सभा में मृदा संरक्षण और मिट्टी की जांच के संबंध में विद्यार्थियों के साथ परिचर्चा की जाएगी और प्रार्थना सभा में वाटर लीकेज, पानी की बर्बादी रोकने के लिए विद्यार्थियों को जागरूक करना पड़ेगा। अब बात करते हैं अक्टूबर में आपको क्या करना है। एक से सात अक्टूबर की अवधि में वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ वीक के रूप में मनाया जाएगा। इस दिवस के अवसर पर बच्चों को वन्य जीव संरक्षण के महत्व से अवगत कराते हुए जागरूक किया जाएगा तथा निबंध प्रतियोगिता, वाद विवाद प्रतियोगिता आदि का आयोजन कराया जाएगा। इसी तरह प्रार्थना सभा में औषधीय पौधे के बारे में विद्यार्थियों को जानकारी दी जाएगी अक्टूबर में। बिजली बचत के संबंध में विद्यार्थियों को संवेदनशील बनाने हेतु परिचर्चा होगी और वन्य जीव संरक्षण सप्ताह के अवसर पर जैव संरक्षण और पशु पक्षियों के प्रति विद्यार्थियों और अभिभावकों को संवेदनशील बनाने हेतु परिचर्चा, पोस्टर, वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। इसी तरह से नवंबर में होगा, देखिए नंबर की बाद की बात है, चौदह नंबर को बाल दिवस भी मनाया जाएगा। इसी तरह से दिसंबर की गतिविधियां हैं, इसमें सारी गतिविधि दी गई हैं। जनवरी में क्या करना है आपको, फरवरी में क्या करना है, मार्च में क्या करना है, इस तरह से गतिविधियां इसमें दी गई है। और इसके साथ साथ इसमें प्रधानमंत्री कार्यालय से भी जो लेटर जारी हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, भारत सरकार द्वारा, तो वो भी इसमें संलग्न किया जाएगा, किस तरह से आपका करना है आपको। तो ये काफ़ी लेटर इसमें दिए गए हैं। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।